नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी और कैसी चल रही है आप सभी की तैयारी? बहुत बड़ी सूचना आप सभी के लिए है कि UPSSSC की तरफ से आ, लगातार पीटी 2022 की तरफ से देखा जाए तो ये नौवीं वैकेंसी है और आप देख सकते हो नौवीं प्रारंभिक जो परीक्षा है, अर्हता परीक्षा पीईटी की बात किया जाए उससे नौवीं वैकेंसी है और ये वैकेंसी है forestguard की इस बार। इससे पहले वन दरोगा का पेपर अभी अभी समाप्त हुआ है अप्रैल में, ठीक है, उसके सारी जानकारी आपने देखा होगा, पूरा नया पैटर्न था, नया syllabus था। अब इन्होंने क्या किया है, लगभग उतने ही पद, इससे पहले वन दरोगा का जो था वो 701 पद था, अब 709 पदों पे एक वैकेंसी आई है पीईटी 2022 की तरफ से। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें जो ELIGIBILITY है, ELIGIBILITY आपकी एज के हिसाब से 18 साल से लेकर 40 साल तक के लोग इसमें बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। रही बात की इसमें क्या अलग से कोई अर्हता मांगी हुई है, नहीं, इसमें ट्वेल्थ अगर आप पास हो तो आप सारे लोग इसमें फॉर्म भर सकते हो। रही बात जब भी आपकी कोई वैकेंसी UPSSSC की तरफ से आती है तो दिमाग में यह आता है कि क्या हम कट ऑफ क्लियर कर पाएंगे, शॉर्टलिस्ट हो पाएंगे या नहीं। तो शॉर्टलिस्टिंग जो इसकी है वो आपको बता दूं कि वन दरोगा की लगभग 701 पद ही थे, सब कुछ आपका सिमिलर ही था, उस हिसाब से लगभग 75 नंबर कट ऑफ गया था, तो इसमें भी आपका 70 से 75 के आसपास ही जाएगा, उससे थोड़ा कम जाने की उम्मीद है। कारण यह है कि 2021 के आधार पे वो आया था जहां पे नंबर ऑफ फॉर्म कम थे, यहाँ पे 2022 के आधार पे आया है जहां पे नंबर ऑफ फॉर्म ज्यादा थे। और इस हिसाब से देखा जाए, हालांकि अगर ये देखा जाए कि वहां को 2021 में बच्चों के स्कोर काफी ज्यादा थे, यहाँ पे देखा जाए उन्हीं बच्चों का 2022 में स्कोर थोड़ा सा कम था क्योंकि पेपर का लेवल थोड़ा सा उनसे 20 था। इस कारण से दोनों को अगर दोनों पॉइंट्स को मिला लिया जाए तो लगभग 3-4 नंबर नीचे ही आएगा कट ऑफ, बट फिर भी 70 से 75 मान के चलो जो बच्चे पीईटी के नॉर्मलाइज्ड स्कोर में पा रहे होंगे 2022 के, वो बच्चे इसमें ज्यादा आसानी से हो सकते हैं। इसका फॉर्म आवेदन 12 सितंबर से चालू है, उसके बाद लास्ट डेट जो इसका है वो 17/10 है, इस बात को ध्यान देना। शुल्क जमा करने का, ऑनलाइन भरने फॉर्म भरने का लास्ट डेट 10/10 है। ELIGIBILITY में फिर से बता रहा हूं, इसमें कितने हैं, 18 से 40 साल सब भर सकते हैं, ट्वेल्थ पास। 693 जो पद हैं, 693 पद किसके हैं, vanrakshak के हैं, और वन्य जीव रक्षक के टोटल 16 पद हैं। ऐसे में 693 प्लस 16 709 पद के लिए टोटल वैकेंसी निकली है जो पीटी 2022 के आधार पे निकली है। इसमें आपका जो परीक्षा आपका सिलेक्शन मोड होगा वो क्या होगा, वो आपके रिटन एग्जाम और फिजिकल पेपर होगा, फिजिकल एग्जाम होगा, ठीक है। जो आपका रिटन एग्जाम होगा उसका syllabus अभी नहीं दिया गया है, वो syllabus आपका जैसे वन दरोगा का अलग से syllabus आया था, सिमिलरली हो सकता है कि vanrakshak का भी अलग से syllabus आए, उस आधार पे आपका होगा 100 क्वेश्चन का, एक नंबर पॉजिटिव, 0.25 नेगेटिव। मैं आपको ये भी दिखा देता हूं कि वन दरोगा का जब syllabus बदला था तो उस पर 26 पॉइंट इंक्लूड किए गए थे, वो 26 पॉइंट कौन कौन से हैं, वन नीति वगैरह से आ, काफी प्रश्न पूछे थे। आ, अगर मैं पेपर भी एक बार आपको दिखा दूंगा वन दरोगा वाला, और इस बार भी उम्मीद लगाई जा रही है कि जो आपका पेपर होगा वो आपका syllabus नया पैटर्न आएगा और उसी पैटर्न के आधारित आपका क्या होगा, syllabus दिया जाएगा, ठीक है। बाकी इसमें सारी चीजें वही कॉमन रहती हैं। पच्चीस रुपए का आपका प्रीलिम्स में फॉर्म भरना होता है। उसके बाद जब आप शॉर्टलिस्ट हो जाते हो, शॉर्टलिस्ट होने के बाद आपको दो सौ रुपए जनरल के लिए और अस्सी रुपए जनरल और ओबीसी के लिए दो सौ रुपए और एससी और एसटी के लिए अस्सी रुपए भरने होते हैं मेंस फॉर्म के लिए, तभी आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होता है। ये बातें सभी को पता होनी चाहिए। आपको श्रेणीवार एक बार ग्रेड पे देख लो तो बावन सौ से लेके बीस हजार दो सौ उन्नीस सौ ग्रेड पे वन एवं वन्यजीव विभाग में वन रक्षक का है और उन्नीस सौ ग्रेड पे ही वन्य जीव रक्षक का है। मैट्रिक्स लेवल दोनों की दो, दो है, मतलब कि आप बोल सकते हो वेतन बैंड और ग्रेड पे दोनों का सेम है। पदों की संख्या 333 और 8 अनारक्षित है। अनुसूचित जाति में एक सौ नवासी और 3 है, अनुसूचित जनजाति में 5 और 9 है। अपने अपने श्रेणी में एक बार ये पद देख सकते हो जो आप लोग को थोड़ा सा ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है। ये वन रक्षक का है और ये वन्य जीव रक्षक का है, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लेना। साथ में ही मैं आपको दिखा दूं कि आरक्षण संबंधी सारी चीजें सेम रहती हैं जैसा आपका स्टेट में दिया जाता है। अर्हताएं इसमें क्या दिया है तो अनिवार्य अर्हता जो शिक्षा है उत्तर प्रदेश वन विभाग अवर अधीनस्थ सेवा नियमावली 2015 के आधार पे इन्होंने क्या बोला, अभ्यर्थी के माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट परीक्षा या उसके समकक्ष पास होना चाहिए बस। अधिमानी अर्हता में तीन पॉइंट हमेशा देते हैं, इसमें चार दे दिए। प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष, राष्ट्रीय कैडेट कोर का बी प्रमाण पत्र, केंद्र या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से कंप्यूटर एप्लीकेशन में अगर प्रमाण पत्र है तो ये अधिमानी अर्हता है, मतलब प्रायोरिटी दी जाएगी। अगर नहीं भी है तो भी आप फॉर्म भर सकते हो, इस बात को समझिएगा। किसी खेल में राज्य का प्रतिनिधित्व किया हो, अगर रिप्रेजेंटेटिव रहे हो किसी खेल के किसी भी राज्य में, तो भी आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे अधिमानी अर्हता है। या अधिमानी अर्हता बच्चों वो होती है कि आप अपना तो एलिजिबल है ही हो, साथ में ही अगर आपके बराबर किसी लड़के का नंबर है तो आपके पास इन चारों में से कुछ है तो आपको ज्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी, उसको कम दी जाएगी जिसके पास नहीं है। बस ऐसा नहीं है कि आपका भरने के लिए ये होना जरूरी ये नहीं है, तब भी आप फॉर्म भर सकते हो, तब भी अप्लाई कर सकते हो और तब भी आपका सिलेक्शन होगा। तो अधिमानी अर्हता में कंफ्यूज मत हुआ करो। आयु जो है वो 18 मिनिमम से लेके 40 मिनिमम होती है। छूट रिलैक्सेशन जो होती है वो एज के अकॉर्डिंग होती है। चयन का जो आधार होगा प्रश्नगत पदों पर चयन उत्तर प्रदेश शासन कार्मिक अनुभाग 3 के अनु, इसके हिसाब से इन्होंने वैसे कहानी लिखी हुई है, बता दूं मैं आपको कि इसमें क्या होगा। पहला लिखित परीक्षा होगा और दूसरा शारीरिक मानक परीक्षा होगा। जो लिखित परीक्षा है, लिखित परीक्षा के बारे में बता दूं कि इसका अभी पाठ्यक्रम जारी नहीं किया गया है। पाठ्यक्रम अभी मैं आपको दिखा देता हूं, जो वन दरोगा वाला था उस हिसाब से कुछ हो सकता है। बाकी जो शारीरिक इनकी जो परीक्षा है इसमें न्यूनतम मानक देख लो, ऊंचाई जो है ये पुरुष के लिए एक सौ अड़सठ है, वहीं पे अनुसूचित जनजाति के लिए अभ्यर्थियों के लिए 160 सेंटीमीटर हाइट की बात करें। सीने का फुलाव अगर देखा जाए तो सामान्य या अन्य पिछड़े ओबीसी के लिए चौरासी सेंटीमीटर है और अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों के लिए कितना है, बयासी सेंटीमीटर है। न्यूनतम पांच सेंटीमीटर अनिवार्य है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी में हो। महिला अभ्यर्थी के लिए केवल हाइट है और इसमें सीना नहीं होता, वजन है, वजन कितना है 45 से अट्ठावन किलोग्राम के बीच में होना चाहिए। शारीरिक मानक परीक्षण के बाद आपका क्या होता है, शारीरिक दक्षता परीक्षा होगी।
ऐसे अभ्यर्थी जो शारीरिक मानक परीक्षा में सफल घोषित हो जाते हैं उनको क्या किया जाता है, एक आहारकारी प्रकृति की शारीरिक दक्षता परीक्षा होती है, इसमें आपका मेडिकल टाइप में होता है। तो संबंधित वन प्रभाग के प्रभाग, अरे, प्रभारी प्रभागीय निदेशक होंगे, इसमें चिकित्सक होंगे, क्रीड़ा अधिकारी, राष्ट्रीय कैडेट कोर अधिकारी होंगे, उप प्रभागीय वनाधिकारी, सहायक वन संरक्षक, ये सारे क्या होते हैं, मेडिकल लेते हैं। तो आप ऐसे समझो कि ये मेडिकल है। इसके बाद पुरुष अभ्यर्थियों से क्या किया जाएगा, 10 किलोग्राम का भार 4 घंटे में 25 किलोमीटर की दौड़ पूरी करनी है जो रेस वाला है, और महिला अभ्यर्थी 4 घंटे 14 किलोमीटर में की दौड़ पूरी करने की अपेक्षा की जाती है। 10 किलोग्राम का भार अपने पीठ पे लेके ये 4 घंटे 25 मिनट में, समझना 4 घंटे 25, 4 घंटे में 25 किलोमीटर करना है, और महिलाओं को कितना है, 4 घंटे में 14 किलोमीटर। तो पुरुषों को 25 किलोमीटर दौड़ना है 10 किलोग्राम लेके वजन, और महिलाओं को कितना 14 किलोमीटर दौड़ना है उसी 4 घंटे में, कितना 10 किलोग्राम का वजन रख के पीठ पे। तो इस बात को आप समझते हुए चलते हुए चलिएगा, ठीक है। बाकी सारी चीजें सेम है, लिखित परीक्षा है। पाठ्यक्रम एक बार मैं आपको दिखा दूं कि क्या पाठ्यक्रम आपका संभावित जो पाठ्यक्रम हो सकता है वो एक बार मैं आपको दिखा दूं। इससे पहले 701 पदों पे वन दरोगा का जो पद आया था UPSSSC PT 2021 के आधार पे आया था 701 पदों पे, उसमें जो 26 पॉइंट थे, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। राष्ट्रीय वन नीति थी इसमें, वन नीति से काफी प्रश्न थे 1988 वाले से, राष्ट्रीय वन्यजीव कार्य योजना से प्रश्न थे, राष्ट्रीय उद्यान और पक्षी अभ्यारण्य से प्रश्न थे, अनारक्षित आरक्षित वन और संरक्षित वन से थे, हाथी और टाइगर रिजर्व पर्यावरण के प्रति संवेदनशील क्षेत्र, इकोसिस्टम इकोटोन से, वन संरक्षण अधिनियम, भारतीय वन अधिनियम से, कोप twenty by twenty seven twenty two से प्रश्न थे, कार्बन क्रेडिट, मिट्टी और नमी संरक्षण, वनीकरण और कृषि, वन कॉलोनी, वन भूमि का राजस्व अभिलेख, ये किसका syllabus है, ये मैं वन दरोगा का syllabus बता रहा हूं। तो वन जो आपका बोल सकते हो कि forestguard का इस बार वैकेंसी आई है, उसमें भी आपका syllabus लगभग इन्हीं 26 बिंदुओं पे होंगे। आप इनके स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि आपको यहाँ पे तैयारी करने में सहजता हो। नया पैटर्न बदलेगा, एक नंबर पॉजिटिव होगा, 0.25 नेगेटिव होगा, 100 क्वेश्चन होंगे। अब ये हो सकता है कि इसमें हिंदी और रीजनिंग भी इंक्लूड कर दे, लेकिन उसके चांसेस बहुत कम है इसका, स्पेशली क्योंकि UPSSSC कर रहे हैं, जितनी भी स्पेशल वैकेंसीज होती हैं उनका पाठ्यक्रम भी उसी आधार पे होता है। एक बार आप थोड़ा सा स्क्रीनशॉट इसका ले लेना जल्दी जल्दी में, ताकि आपको ये पता चल जाए कि प्रश्न किस हिसाब से पूछता है। आप देखे होंगे कि यहाँ पे जैसे वननीत पॉइंट था तो वननीत से काफी क्वेश्चन पूछा था, वन राष्ट्रीय वन नीति 1988 से लगातार 2-3 प्रश्न पूछे थे। उसके बाद तीसरा राष्ट्रीय वन्यजीव कार्य योजना, उन सभी वन्य जीवों के संरक्षण में, मतलब कि जो टेक्स्ट थे उससे fill in the blanks type में क्वेश्चन बनाए गए थे और बहुत अच्छे क्वेश्चन बनाए थे, बच्चों को इसे देने में काफी असहजता भी महसूस हुई थी। आप सुमेलित वाले प्रश्न दे सकते हो, निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यानों को उनके संबंधित स्थानों के साथ मिलान करें, रा, रायमोना राष्ट्रीय उद्यान, ये सारी चीजें इससे क्या हुआ था, पूछा गया था। तो ये आप एक बार पेपर जो है इसका टेलीग्राम पे आपको डाल दिया जाएगा, वन दरोगा का भी syllabus भी डाल दिया जाएगा, इससे आपको forestguard की तैयारी करने में मदद मिलेगी। बाकी टीम Pariksha Plus इसके लिए आपका कोर्स चलाती है या फिर इसके लिए टेस्ट सीरीज लाती है, इसके बारे में सूचित किया जाएगा। आप अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, Pariksha Plus ऐप अवश्य डाउनलोड कर लीजिएगा गूगल प्ले स्टोर पर जाके, ताकि आपको समय समय पर सारी जानकारी मिलती रहे। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।